बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। चर्चा प्रारंभ होत है, सुनो साथ चित दे।
सुनो साथ चित दे, भजो राज श्याम श्री प्राणनाथ, सखी जीवन हमारो है।
भजो राज श्याम श्री प्राणनाथ, सखी जीवन हमारो है। श्री महामति कहे साथ जी, भया चर्चा का बखत।
श्री महामति कहे साथ जी, भया चर्चा का बखत, अब तुम सुनियो चित दे।
अब तुम सुनियो चित दे। लाल आगे आए बैठे ने तखत, लाल आगे आए बैठे ने तखत।
लाल आगे आए बैठे न तखत, लाल आगे आए बैठे न तखत।
महामति कहे सायनो, ए छठे प्रहर की बीतक। अब कहो प्रहर सातवा, जैसी सोहबत हाक, जैसी सोहबत हाक।
जैसी सोहबत हाक।
अब रात प्रहर दो गई।
प्रणाम सुंदर साथ जी। अब रात पहर दो गई। धामधनी परब्रह्म सच्चिदानंद स्वरूप आसबाई के धाम हृदय में विराजमान होकर के पद्मावतीपुरी धाम की बीतक का वर्णन करते हुए चार प्रहर दिन के वर्णन हो चुके हैं। रात्रि के भी दो प्रहर यानी बारह बजे तक जो कुछ लीला होती थी बंगला जी में, उसका वर्णन हमने गत प्रसंग में श्रवण किया। अब सातवां प्रहर की पारी आती है तो लालदास जी महाराज कहते हैं, अब मैं सातवें प्रहर की विरत को आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहा हूँ।
पोहरे चार दिन दो रात,
दिन के चार प्रहर और रात्रि के दो, कुल मिलाकर के छह प्रहरों की बीतक आपने श्रवण की।
उपरांत पोहरे सातवा।
अब सातवां प्रहर रात्रि के बारह बजे से लेकर के तीन बजे तक का समय होता है। उस समय श्री जी के साथ रह करके उन ब्रह्मणियों ने कैसी दिनचर्या की, उसका श्रवण कीजिए।
कहो ताकि विख्यात।
उस लीला का वर्णन करने जा रहे हैं।
इन समय सेज शमारत,
सेज्या संवारने की दुनिया ने आधी नींद पका ली, अब श्री जी इस समय बिस्तरे में जाते हैं और उस समय जो सेजिया संवारने की सेवा करते हैं, उन सुंदर साथ के, उन सौभाग्यशाली सुंदर साथ का नाम श्रवण कीजिए।
नारायण द्वारिका दास।
ये नारायण दास जी और द्वारिका दास जी हैं, इनकी सेवा आपने प्रथम प्रहर में भी सुनी और यहाँ भी इनकी सेवा हो रही है।
गंगा दास परमानंद।
गंगा दास जी और परमानंद जी इनके साथ रहते हैं।
और सेज समारत खास।
विशेष करके इन सुंदर साथ की सेवा होती है श्री जी की सेजिया तैयार करने की।
इति साज समारत।
इसमें कई प्रकार की सेवा की सामग्रियां होती है, सुंदर साथ अपने साथ ले आते हैं। जो बड़ी चीज़ें होती है वो संभाल करके कहीं रखने की समय पर ला करके बंगला जी में तैयार किया जा रहा है।
ए जो दोए पलंग के,
यहाँ दो पलंग बिछाए जाते हैं इस समय में।
एक पर बैठे एक कोतल।
एक पलंग जिसमें श्री जी के लिए तैयार किया गया है और एक सुंदर साथ भावनात्मक रूप से एक पलंग को तैयार करके श्री जी के तखत के सिराने की तरफ लगाए रखते हैं, लेकिन ये खाली होता है, उसमें कोई भी नहीं बैठता। ये बाईजूराज जी के नाम का तखत होता है।
शोभा कहीं न जाए ते।
शोभा कहीं न जाए, इस समय जहाँ यह सेवा हो रही है श्री जी की शोभा का जो वर्णन किया जा रहा है वो शब्दों में नहीं कही जा सकती।
चार पाए अति सुंदर।
चारों पाए बहुत अधिक सुंदर हैं।
नूर भरे अत प्यार।
नूर भरे अति प्यार, या तात्विक रूप से ये पलंग नूर के नहीं है, है तो लकड़ी के ही। कह रहे हैं नूर भरे अति प्यार, जिन ब्रह्मसृष्टियों के हृदय में परमधाम का प्रेम है वही परात्म की दृष्टि आत्मा के रूप में है, तो उनकी दृष्टि में भी, उनके हृदय में भी वही परात्म वाला प्रेम होने के कारण नूर शब्द का यहाँ प्रयोग किया गया।
इस उपले नूर के।
इस और उपले, ये दो शब्द आए हैं, शायद आजकल ये बहुत प्रयोग में कम आते हैं। पलंग में एक तो पूरब पश्चिम और एक उत्तर दक्षिण की ओर, यानी आड़ा टेढ़े जो लकड़ियों का प्रयोग किया जाता है। सिराने की तरफ जो लकड़ी होती है और एक बगल में होती है, तो इसको इस और उपले नाम से कहा गया है।
ता
लंबाई और चौड़ाई की जो लकड़ी होती है पलंग की या तखत चारपाई जो भी हो, उसको इस और उपले नाम से कहा गया है।
ताको क्यों कर कहो बिहारे।
उस समय ब्रह्मात्माओं ने जो प्रेम और आनंद को प्राप्त किया सेवा करके, उसको शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता। उन सुंदर साथ ने जो भावना दिल में ली और उस भावना के अनुरूप सेवा करके जो उनको आनंद मिला, वो शब्दों में व्यक्त करने का विषय नहीं है।
पचरंगी पाटी भरी।
पांच रंगों की निवारों से बुनी गई पलंग है,
अत नरम सुखदाए।
बहुत ही नरम और सुखदाई कोमल सेज्या तैयार किया गया है
तापर तलाई शोभित।
और उसमें बिछाने के लिए नीचे गद्दा बिछाया गया है
तापर चादर बिछाए।
और उसमें चादर बिछाई जाती है और चादर किसी तरीके से सलवट ना आ जाए करवट लेते समय, इसलिए उसके चारों कोनों को तखत के चारों पायों से ऐसे बांध दिया जाता है ताकि बीच में किसी प्रकार से कोई सलवट ना आ जाए।
अति सुंदर सेज बंध।
और सेजिया बंद उसी को कहते हैं, उसके चारों कोनों को पायों के साथ बांध दिया गया है।
जुगते बांधे चारों पाए।
बहुत युक्तिपूर्वक चारों पायों के साथ चद्दर की छोर को बांध दिया जाता है
पांचों रंग रेशमी झलकत।
और उसमें जो रेशम के झालर चारों तरफ झलक रहे हैं, सर्दियों के समय में कुछ मोटे झालर इत्यादि वाले वस्त्र लगाए जाते हैं ताकि आजकल तो मच्छरदानियाँ लगाई जाती है, उस समय मच्छरदानी होती होगी नहीं होती होगी, तो बारीक कपड़े जिसमें झालरदार होते होंगे, तो ऐसा ही चारों तरफ से शोभा भी हो जाए और किसी प्रकार के कीट पतंग मच्छर इत्यादि से बचने के लिए भी हो जाए।
सुंदरता सुखदाए।
वो सुंदरता देखने में भी बहुत अधिक सुंदर और सुखदाई लग रहा है।
झालर झलके नूर की।
नूर की झालर है तो तात्विक रूप से यहाँ के वस्त्र हैं, यहाँ की लकड़ियों से सेजिया को तैयार किया गया है, लेकिन सुंदर साथ के भाव कैसे हैं, सोचते हैं कि ये हमारे अक्षरातीत की, ये उनके लिए ये सेजिया तैयार किया जा रहा है। तो उनकी भावना में भी यही है कि जैसे रंग परवाली मंदिर में नूर के तखत पर, नूर के आसन पर धनी विराजमान होते हैं, वो यहाँ भी यही भाव लेते हैं कि धाम धनी रंग परवाली मंदिर के नूर के तखत पर ही विराजमान है
ऊपर छतरी घेर।
और चारों तरफ से छतरी घिरी हुई है।
एज शोभा सेज की।
इस समय जो सेजिया की शोभा हो रही है,
क्यों कर कहो इन बेर।
मैं इस वक्त इस सेजिया की शोभा का वर्णन नहीं कर सकता।
आए आगे अरज करी।
अब इस समय श्री जी के सामने आकर के अर्जी की जा रही कि धामधनी बहुत समय हो गया है, अब चर्चा को विश्राम कीजिए और कुछ देर आराम कीजिए।
सेवे वल्लभ दास।
वल्लभ दास जी श्री जी के सामने आकर के हिम्मत करके श्री जी से आग्रह करते हैं,
घड़ी घड़ी प्रहर पहर।
श्री जी थोड़ा थोड़ा करते समय बहुत समय निकल चुका है, घड़ी घड़ी करते करते रात्रि के दो प्रहर बीत चुके हैं।
सुनावे धाम लीला खास।
अब उसके उपरांत श्री जी के मन में केवल एक ही भावना है, ये सुंदर साथ घर द्वार सब कुछ छोड़ करके यहाँ तक आया है तो इनका जीवन सफल होना चाहिए। और इन सुंदर साथ की यहाँ जो दिनचर्या कर रहे हैं, भविष्य में जो बीतक लिखी जाएगी तो आने वाले जागनी के ब्रह्मांड में सभी सुंदर साथ के लिए ये प्रेरणा का स्वरूप होगा, ये उनका एक मार्गदर्शन करने वाले होंगे। इसीलिए उन सुंदर साथ की दिनचर्या में श्री जी कहीं इस प्रकार की खामी हो, होने नहीं देते, ताकि आने वाला सुंदर साथ यदि अध्यात्म की कितने भी बड़ी सर्वोच्च मंजिल पर पहुंचना चाहे तब भी उन्हीं ब्रह्म सृष्टियों की, उन्हीं ब्रह्मात्माओं को आदर्श बना करके अपने जीवन को सफल बना सकें। इसलिए श्री जी उन सुंदर साथ की एक एक पल खाने पीने रहन सहन बोलना चालना से लेकर के उनकी दिनचर्या की एक एक पल का इतना ध्यान रखते हैं ताकि आने वाला सुंदर साथ भी इसका अनुसरण कर सके। रात्रि के समय में अब सोने से पूर्व सब सुंदर साथ से कहते हैं कि सुंदर साथ जी सोने का समय हुआ, अब रंग परवाली मंदिर का ध्यान कीजिए, मूल स्वरूप का ध्यान कीजिए, अपनी परात्म स्वरूप का ध्यान कीजिए और उस स्वरूप को अपने हृदय में बैठा करके ही आपको शयन करना है।
चर्चा में चित रहे।
चर्चा के समय में श्री जी ऐसा नहीं सोचते कि जल्दी जल्दी करके औपचारिकता पूरी कर दी जाए। चर्चा सुनना और सुनाने का उद्देश्य होता है। ऐसा नहीं कि हम बैठ करके सुन रहे हैं, हमारे कान पवित्र हो रहे हैं, शब्द अंदर जा करके आत्मा से टकरा रहे हैं तो हम पवित्र होते जा रहे हैं। नहीं, जिन शब्दों को हमने सुना उसको जीवन में उतार करके हमने कितना पवित्र किया अपनी अंतरात्मा को, अंतस्करण को हमने कितना पवित्र किया। और सुनाने वाले उनके अंदर भी इस एक प्रकार की भावना होनी चाहिए कि जिस प्रसंग को सुनाया जा रहा है सुनने वाले को समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, और सुनने वाले उसको सुन करके अपने जीवन में उनका जो मुख्य मकसद है वो पूरा हो रहा है या नहीं हो रहा है, इस चीज़ को होना चाहिए। तो श्री जी सोचते हैं कि मैं जो सुनाता हूँ सुंदर साथ के लिए हितकारी है, उनके लिए उपकारी है, तो एक दर्द लेकर के सुनाते हैं। तो ये नहीं सोचते कि दस मिनट में मैं कह दूं और फारिग होकर के जा कर के विश्राम कर लूं। सुनने वाले सुंदर साथ भी सोचते हैं कि ये प्रसंग पूरा नहीं हुआ, हमें पूरी तरीके से अभी समझ में नहीं आई। और श्री जी सोचते हैं कि इनके दिमाग में पता नहीं बैठा होगा नहीं बैठा होगा, कितने लोग अच्छी तरीके से सुन पा रहे होंगे नहीं सुन पा रहे होंगे। दोहरा दोहरा करके उनके हृदय में उन चर्चा को इस प्रकार से बैठा दिया जाता है ताकि सुंदर साथ उन शब्दों को अपने जीवन में पूरी तरह से चरितार्थ कर सकें।
सब श्रवण देत सन्यासो।
बहुत प्रेम पूर्वक सुंदर साथ बैठे हुए श्रवण करते हैं।
खास गिरोह सयान।
खास गिरोह संयन, इस समय की जो चर्चा हो रही है, लालदास जी महाराज कर, कहते हैं यहाँ वही लोग बैठ करके सुनते हैं जो खास गिरोह संयन। सुंदर साथ तो बहुत हैं, लेकिन जो खास हैं, आम खास और खासल खास, तो इसमें ये आम खास से नहीं है, जो तीनों सृष्टि में जो प्रमुख सिरदार ब्रह्म सृष्टियां हैं वही इस समय बैठ करके सुनती हैं, बाकी बहुत लोग अपने कुटियों में जा कर के सो चुके हैं।
सवाल करे कोई बीच में।
बीच में कई लोग सवाल करते हैं जो समझ में नहीं आई होती है, श्री जी से हाथ जोड़ करके निवेदन करते हैं कि धामधनी हमें एक बार इस प्रसंग को और अच्छी तरीके से समझा दीजिए।
ताको दे उतारे।
श्री जी प्रेम पूर्वक उसका उत्तर देते हैं।
फिर चर्चा तिन पर होत है।
जैसे कोई सवाल पूछा जाता है, शंका समाधान होने लगता है, तो सबको बहुत रस आता है उसमें और ध्यान दे करके सुनते हैं।
रस घटे न क्यों एकार।
किसी भी प्रकार से जो अखंड वाणी का एक रस प्रवाहित हो रहा है वो घटने का नाम नहीं लेता।
इन समय कोई आयत।
उस समय कई सुंदर साथ आयतों को प्रस्तुत करते हैं और श्री जी उसका मायना करके समझा देते हैं,
लाल दास ल्यावत।
क्योंकि लालदास जी और केशवदास जी ये दोनों तरफ श्री जी के दोनों तरफ बैठते हैं, तो उन आयतों को सामने लाते हैं, पढ़ते हैं, श्री जी से निवेदन करते हैं कि श्री जी आप इसका मायना बता दीजिए।
फिर सुने चित दे के।
सुनने वाला सुंदर साथ प्रसन्न होता है कि ऐसे अवसर पर जो विशेष बात पूछी जाती है तो उसके उत्तर में जो चर्चा होती है वो कोई विशेष प्रकार की होती है।
पौड़ने की अरज करत।
और सुंदर साथ मौका देखते ही जैसे आयत का अर्थ पूरा हो जाता है तो कहते हैं कि दूर से ही संकेत करते हैं, धामधनी अब काफ़ी समय हो चुका है।
यूं करते आधि पर।
इस तरीके से करते करते आधा प्रहर और बीत जाता है, क्योंकि ये सातवें प्रहर के बीच तक चल रही है और सातवां प्रहर होता है रात्रि के बारह बजे से तीन बजे, यानी आधा प्रहर बीत जाने का मतलब रात्रि का डेढ़ बजे, बजे का समय हुआ है।
घड़ी दो चार व्यतीत।
उसमें भी सातवें प्रहर की भी दो चार घड़ी व्यतीत हो चुकी है।
फिर के अरज होत है।
अब श्री जी के स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए, ठीक है आपके हृदय में अक्षरातीत विराजमान है, लेकिन आपका शरीर तो पंचभौतिक है, नींद लेनी पड़ती है, भोजन लेना पड़ता है, थोड़ी देर विश्राम करना पड़ता है। ऐसा नहीं कि ये तीन दिन की शिविर है, पाँच दिन की शिविर है या एक महीने की बीतक चर्चा है। सुंदर श्री जी का पूरा जीवन ही शिविर है।
दिल्ली में आपने प्रसंग सुना होगा, आपकी नमाज कजा आप नमाज क्यों नहीं पढ़ते? तो सुंदर साथ ने क्या जवाब दिया था? यदि हम कोई माया का कार्य कर रहे होते तो हमारी नमाज कजा होती। हमारा तो उठना बैठना खाना पीना सोचना जो कुछ भी करते हैं, तो इसी प्रकार से श्री जी के साथ यहाँ आए सुंदर साथ का कोई अन्य और कार्य ही नहीं है। तो कहते हैं ये तो हमारे पल पल एक एक सांस हमारे धनी की सेवा में है, इसीलिए ये तो सब हमारी बंदगी ही बंदगी हो रही है।
जब महाराजा हो वही,
जब महाराजा छत्रसाल जी सेवा में चर्चा में उपस्थित होते हैं,
देवे चर्चा में श्रवण।
उस समय कोई सामने आकर के अर्जी करने की भी हिम्मत नहीं करता कि छत्रसाल जी बैठे हैं सुनने के लिए, तो हम भी बैठ करके सुनते हैं। श्री जी को कोई उस समय चर्चा में व्यवधान पहुंचाने की कोई कोशिश नहीं करता।
श्री बाई जी इत बैठत,
बाईजी राज जी भी चर्चा में बैठी होती हैं।
करत इशारत साथ।
अब इशारा करते हैं कि सुंदर साथ कोई तो उठ करके श्री जी को मना करें कि अब बहुत रात्रि हो चुकी है,
बेर भई अबेर,
बहुत समय व्यतीत हो चुका है रात्रि का।
क्यों ना छोड़े किताब हाथ।
तो लालदास जी और केशवदास जी इनको महारानी जी स्वयं इशारा करती हैं, अब तुम इन किताबों को बंद क्यों नहीं करते?
श्री राजे देखा साथ सामने,
अब श्री जी भी देखते हैं कि सभी सुंदर साथ सवेरे से बैठे हुए थके मादे, कई पाँव पसारने लग रहे हैं, कोई झूलने लग रहे हैं, तो हो सकता है कि अब इनको सोने की इच्छा हो रही है।
हुए उठने को तैयार।
उनके शारीरिक हाव भाव को सभा को देख करके श्री जी अब चर्चा समाप्त करने के लिए तैयारी करते हैं।
तप स्वरूप वर्णन धाम का।
बोलिए श्री Prannath प्यारे की जय। सुंदर साथ जी प्रतिदिन अपने बिस्तरे में जाएंगे तो इस प्रसंग को जरूर याद कीजिए। एक बजे तक, डेढ़ डेढ़ बजे रात्रि तक परमधाम की चर्चा हो रही है और कोई बात ही नहीं है। संध्या से लेकर के चार बजे के बाद चितवनी हुई, उसके बाद आरती हुई, आरती के बाद अब चर्चा शुरू हुई तो सागर, श्रृंगार, खिलवत और परिक्रमा की चर्चा होगी। उसके बाद अब पूरी तरीके से सुंदर साथ परमधाम के प्रेम आनंद में उनका नशा इतना चढ़ा हुआ है, उसके ऊपर भी ये कह रहे हैं अब स्वरूप वर्णन होता है और किस स्वरूप का वर्णन करके यहाँ सुना रहे हैं उसको भी ध्यानपूर्वक सुनिए। यदि हम भी ये दावा लेते हैं कि हम परमधाम की ब्रह्म सृष्टि हैं, धाम धनी की ब्रह्मवाणी हमारे लिए आदेश है, ये बीतक हमारे परमहंसों को हम अपना आदर्श मानते हैं, तो उनके नक्शे कदम पर चलने वालों के लिए इन प्रसंगों को हमेशा ध्यान में रखना चाहिए।
तब सूरत राखो धाम में।
कहते हैं अपनी सुरता को धाम धनी के चरणों में, अपने मूल परातम में या रंग परवाली मंदिर पांचवें भूमि में आप केंद्रित कीजिए।
श्री राज पोड़ने की ठोर।
श्री राजी धाम धनी अष्टपहर की लीला में रात्रि के समय जहाँ जिस रंग भवन के पांचवें भूमि की रंग परवाली मंदिर में शयन करते हैं, उस शयन कक्ष की याद कीजिए।
इन समय अपने स्वरूप को।
और आप ये समझ लीजिए कि मैं स्त्री नहीं हूँ, मैं पुरुष नहीं हूँ, मैं किसी जाति विशेष वर्ग से नहीं हूँ, मेरी अवस्था कितनी है उसको भूल जाइए। ये सोचिए कि मैं परातम स्वरूप हूँ, अपने स्वरूप मूल स्वरूप का, का स्मरण कीजिए।
याद ल्याओ ना और।
क्योंकि ये शारीरिक भक्ति नवधा प्रकार की भक्ति है। इन शरीर के बंधनों से, प्रकृति के बंधन से परे होंगे तो हमारी सुरता एक आत्मा स्वरूप में प्रतिष्ठित होती है। आत्मा जब अपने स्वरूप का श्रृंगार करती है तो परात्म के स्वरूप का स्मरण करती है। जब हमारे दिल में ये भावना हो कि मैं परात्म स्वरूप हूँ, तो शरीर के, संसार के अंग, अंतस्करण, इंद्रियों के विकार सारे समाप्त होते हैं, भूल जाते हैं, उसके बंधन से परे हो जाते हैं। अन्यथा हर किसी का शरीर तो पंचभौतिक है, जीव के संस्कार जन्म जन्मों के हैं, उसमें संस्कार, उसके संस्कार में न जाने माया के कैसे कैसे संस्कार हैं। तो ये सोचता है कि मेरे अंदर तो अनेक प्रकार के गुण अवगुण हैं, अच्छाइयाँ बुराइयाँ हैं, फिर हम कैसे रंग परवाली मंदिर में राज्य के साथ हो सकते हैं, हम अपने कक्ष में कैसे राज्य को आवाहन कर सकते हैं। इस प्रकार की भावनाएं सुंदर साथ के मन में आ सकती है। इसीलिए उस समय ये सब कुछ भूल जाइए, ये सोचिए कि मेरी आत्मा का स्वरूप शुद्ध बुद्ध एक परात्म का स्वरूप है, जिसके साथ राजी पांचवें भूमि में शयन करते हैं, जिनके साथ झूलों में बैठ करके झूलते हैं, जिनके साथ अष्टपहर की लीला में हाथ पकड़ करके अष्टपहर की लीला का संपादन करते हैं। इन्हीं ब्रह्मात्माओं के साथ लीला करके ही राजी और श्यामा जी परमधाम के परमानंद सुख और आनंद की प्राप्ति करते हैं।
इत बल्लभ अरज करत है।
बल्लभ दास जी सामने होकर के अर्जी करते हैं,
श्री धाम धनी की ब्रीत।
धाम धनी की वृत्त। अब बल्लभ दास जी यहाँ आकर के धाम धनी की वृत्त का वर्णन करते हैं। इससे पहले जो श्री जी ने रंग परवाली मंदिर का वर्णन किया है, उस स्वरूप का स्मरण कराया है, यहाँ मूल मिलावे का स्वरूप का भी स्मरण कराया जाता है कि सिंदूरिया रंग की चीरा, आसमानी रंग की पिछौरी, नीलाना पीला रंग का कमर में पटुका, केसरिया रंग की इजार, पंचबागा का वर्णन किया जाता है। और चौथी भूमि की जो नृत्य की लीला का जो वर्णन होता है उसमें आमरस मानिंद कंचुकी, पांच पटे की चरणियाँ और श्याम रंग की ये इस प्रकार से श्याम रंग की नवरंग बाई के जो नृत्य के वस्त्र होते हैं उसका यहाँ वर्णन किया जाता है। अब यहाँ से जब श्री जी जैसे ही अपने सेजिया पर जा कर के विराजते हैं, सुंदर साथ एक तरफ बैठता है और यहाँ वृत्त शुरू होती है। वृत्त का तात्पर्य चर्चनी एक किताब है, नक्शा बनाया जाता है, उस नक्शे का वर्णन जो परिक्रम ग्रंथ में चौपाइयों में की गई है उसको सरल शब्दों में जो भाषा टीका कर दिया गया या सरल शब्दों में जो पद में था उसको गद्य में लिख दिया जाता है, उसको वृत्त कहते हैं। वैसे महामती जी की वृत्त चौपाइयों में है और कई सारे लालदास जी की छोटी वृत्त है वो गद्य में है, और कई सारे परमहंसों ने और इसकी चर्चनी की जो किताब बनाई जाती है इसको वृत्त कहते हैं, उसका वर्णन होता है जिसमें 25 पक्ष की शोभा का वर्णन किया रहता है।
संध्या से आधी लग।
अब संध्या से लेकर के आधी रात्रि तक जो परमधाम की अष्टपहर की लीला का भाग है, हिस्सा है, इसमें वर्णन किया जाता है। तो जैसे जहाँ ये रात्रि का शयन कराया जाता है उस समय बोला जाता है, हुआ संध्या को अवसर श्री राज श्यामा जी बैठे श्रृंगार कर। तो यहाँ से लेकर के आधी रात्रि तक यानी 2-3 प्रहर की लीला का यहाँ वर्णन किया रहता है, उस, उसका यहाँ वर्णन किया जाता है।
कह कहता कोमल चीत श्री राज उठत इन समय।
हाँ, संध्या से ले आधी लग कहता कोमल चित्त, सुंदर साथ उसको बहुत कोमल चित्त से हृदय को इतना कोमल बनाते हैं, शुद्ध बनाते हैं, पवित्र बनाते हैं, प्रेम की भावनाएँ भर करके उसका वर्णन किया जाता है। और सुनने वाले भी जो रात्रि के दो-दो बजे बैठ करके सुन रहे हैं तो कोई ना कोई दिल में भावना प्रेम लेकर के ही बैठा होता है, तो कहने वाले भी प्रेम से, इस समय जबरदस्ती नहीं है, ये इनके अनिवार्य रूप से दिनचर्या नहीं है, इनकी स्वैच्छिक रूप से दिनचर्या कर रहे हैं ताकि हम अधिक से अधिक समय परमधाम के ध्यान चिंतन में और धनी को रिझाने में लगाएँ।
श्री राज उठत इन समय।
श्री जी उस समय, इस समय उठ करके खड़े हो गए।
पधारत घर मानक।
देह क्रिया के लिए अब यहाँ से मानक भाई के घर में जाते हैं और वहाँ से चल करके फिर वापस आते हैं। तो उस समय हाथ पकड़ करके ले जाने की और ले आने की सुंदर साथ की अपनी सेवा होता है। यदि उस समय कोई उपस्थित न भी हो तो दूसरा कोई सुंदर साथ होगा, अपना सौभाग्य समझता है कि आज तो श्री जी के हाथ पकड़ करके चलने का मुझे सौभाग्य प्राप्त हुआ।
पहुँचावे माणिक मकरंद।
माणिक भाई और मकरंद श्री जी के हाथ पकड़ करके उठाने बैठाने की ये सेवा करते हैं।
बैठावत बाई गौर।
और कभी-कभी ये गौर बाई की सेवा होती है।
मानक बातें करत है।
उस समय मानक भाई बात करते हैं,
लिए हुज्जत चित मरोर।
ये दावा लेकर के श्री जी से कोई डरता नहीं है, हालांकि मर्यादित रूप से रहते हैं, लेकिन श्री जी के प्रेम में ये बंधे होने के कारण कि हम भी तो उनके ही सुंदर साथ हैं, इनके लिए ही हम अपना घर द्वार छोड़ करके आए हैं, यदि हम इनको न रिझाएं और ये हमसे न रिझें तो फिर हमारा अस्तित्व ही क्या है। ये दावा लेकर के कि ये आत्मा से हम श्री जी से हमारा संबंध है, इसी नाते ये प्रेम पूर्वक बातें कर लेते हैं।
हंसते उत्तर देत है।
श्री जी भी उनकी बातों पर हंसते हुए उत्तर दे रहे हैं।
कोई न्याय चुकावे ईत।
उस समय अब पाँच हजार की जमात है, हो सकता है कभी ऊक चूक हो जाती है, कभी किसी के साथ कुछ अगर हो गया तो एक आपस में उन सुंदर साथ का सामंजस्य बैठाने के लिए श्री जी बहुत प्रेम पूर्वक प्रेम भरे शब्दों में उनको कहते थे कि देखो माया का शरीर है, गुण अंग इंद्रियां हैं, हो सकता है कारण बस किसी परिस्थिति बस किसी को क्रोध आ गया, किसी ने कुछ कह दिया या कोई गलती हो गई, तो उसको नज़रअंदाज करके आप अपने अलौकिक एक आत्मिक नाते नाता होने के कारण आप सुंदर साथ से प्रेम की भावना बनाए रखिए।
फिर यहाँ से उठ चले।
अब यहाँ से उठ करके चलते हैं।
आए सेज पौड़ने बखत।
बंगला जी में श्री जी के लिए सेजिया तैयार किया गया है। अब देह क्रिया के उपरांत आकर के सेजिया पर विराजमान हुए।
आए बिराजे सेज पर।
श्री जी आकर के सेजिया पर विराजमान हो गए।
साथ सब किया प्रणाम।
इसको कहते हैं एक आत्मिक भावना, एक अपनेपन की भावना। सारा संसार श्री जी को हरिद्वार में अक्षरातीत का स्वरूप मानता है। उनकी आरती उतारी गई और सभी सुंदर साथ को ज्ञान है, पता है, पहचान है। धर्मशास्त्रों के साक्षियों को लेकर के श्री जी की पहचान कराते हुए ये सुंदर साथ परना जी पहुंचा है। लेकिन श्री जी का स्वरूप है, सेजिया पर जाकर के विराजमान हो गए। उन सुंदर साथ को एक परमधाम की आत्मा की भावना से कि ये धाम धनी के लाडले प्यारे सुंदर साथ हैं। महामती जी की भावना है, जैसे ये सुंदर साथ धनी को रिझाता है, सुंदर साथ से प्रेम करता है, मैं भी इन सुंदर साथ को प्रेम की भावना रखूं। हाथ जोड़ करके सबको प्रणाम बोलते हैं।
आप अपने आसन गए।
सभी सुंदर साथ अपने अपने आसन पर चले जाते हैं।
पहले उठी सब आम।
सुन लीजिए चौपाई कह रही, पहले उठी सब आम। बेचारे बहुत देर से इंतजार कर रहे होते हैं, कभी लालदास जी के मुंह की तरफ देखते हैं, कभी इधर बैठे केशवदास जी की तरफ देखते हैं कि कब ये बोलें कि महामती कहे। सोचते हैं कि महामती आए और हमारी जान छुड़ाए।
इत गोदावरी आवत।
गोदावरी बहन जी आती हैं,
ले आई कटोरी में तेल।
हाँ, एक कटोरी में तेल लेकर के आती हैं और श्री जी के सिराने की ओर नीचे चौकी लगा करके बैठ जाती हैं और सिर में तेल लगा करके उंगलियों से धीरे धीरे ऐसे मालिश करती हैं और कुछ ऐसी बातें करती हैं ताकि श्री जी उससे रीझ जाएं। उस समय विशेष रूप से ये गोदावरी बहन जी हमेशा महारानी जी के साथ कोठा मंदिर में या उनकी सेवा में रहती हैं। तो श्री जी जब चर्चा में देर करते हैं, कभी बहुत देर लगा देते हैं, इस प्रकार की जो विशेष बातें होती हैं, भोजन के समय में भोजन बना करके समय पर तैयार किया गया, कभी घंटा ऊपर बीत गया, कभी डेढ़ घंटे बीत गए, भोजन ठंडा हो गया, अब दोबारा उसको गर्म करें या दोबारा बनाएं, कुछ परेशानी तो होती होगी। इस प्रकार की जो बातें होती है, अब श्री जी को सामने से सीधे कहा भी नहीं जाता, तो सुंदर साथ बहुत युक्तिपूर्वक जब ऐसा अवसर मिलता है तो ये गोदावरी जी उस समय उन परेशानियों को श्री जी के सामने धीरे से अपने सुमधुर वाणी में प्रस्तुत करती हैं। आज तो ऐसा हुआ कि इंतज़ार करते करते एक घंटे बीत गए, हमें तो परेशानी हो गई थी, हम दोबारा गर्म करके लाएं या ठंडा खिलाएं।
चोटी छोरे बाता करे।
अब चोटी छोड़ें बातें करें, जो अपनी उंगलियों से धीरे धीरे सिर की मालिश कर रही हैं और प्रेम भरी बातें कर रही हैं।
राज भला दिखाया हमें खेल।
कहते हैं कि धामधनी आपने तो हमें बड़ा अच्छा खेल दिया है इस संसार में। रामनगर की इतनी लीला को देखा, मंदसौर की लीला को देखा, दिल्ली में कभी ऐसे दिन भी देखे हमने। Hindu कहता था कि ये मुसलमान है, मुसलमान कहते थे कि ये Hindu है, कोई धर्मशाला में ठहराने को तैयार नहीं था। और आप जब कामापाड़ी गए तो उस समय न जाने कितने दिनों तक भूखों रहना पड़ा।
अंगारे अंगूठे भर के।
अब इस समय अंगारा अंगीठी भर करके लाते हैं और श्री जी को जिस सेजिया पर उनको उनकी पौड़ावनी होनी है उसके ऊपर अंगीठी थाली में भर करके उस गर्म परात को उसके ऊपर फेरा जाता है ताकि सर्दी का प्रकोप दूर हो जाए।
ल्यावत बिहारी दास।
ये बिहारी दास जी की सेवा होती है गादी बिछाने की, श्री जी की सेजिया तैयार करने की।
थाली में अंगारे धर के
ये थालियों में अंगारे भर भर के लाते हैं और बिस्तरे के ऊपर फेरते हैं।
फेरत मानिक खास।
ये बिहारी दास जी लेकर के आते हैं तो सोचते हैं तुमने तो इतनी सेवा की, कम से कम थाली में डाल करके यहाँ तक लाए हो, कुछ सेवा तो हमें भी दे दो। तो ये माणिक भाई उनसे ले लेते हैं और उन बिस्तरे में आराम से फेर देते हैं। जैसे आजकल तो प्रेस होते हैं, प्रेस लगा दिया तो ठंडे कपड़े भी गर्म हो जाते हैं, उस समय प्रेस कहाँ मिलते, तो यही इसी से प्रेस हुआ करता था।
श्री राज पौड़े पलंग पर
अब धामधनी बंगला जी में पलंग के ऊपर विराजमान हुए,
सबको कहे प्रणाम।
सभी सुंदर साथ को प्रणाम संबोधन किया।
गावन वाली आया।
अब बारी वाले जो सुंदर साथ हैं, चौदह मंडली जो आपने कल श्रवण किया, जिसकी पारी होती है अपनी पारी के लोगों को लेकर के आते हैं और धीरे से बैठ करके बैठ करके इस समय बहुत ऊंची आवाज़ में नहीं गरजते, बहुत धीरे से, ताकि हृदय को स्पर्श हो, शब्द ऐसे हो और ऐसे धीरे से बोलें ताकि किसी की नींद भी नहीं आ रही हो तो उनको जल्दी से नींद आ जाए। इन सुंदर साथ को अभी बिस्तर में सुला दिया जाए ना, नींद नहीं आएगी। चर्चा सुनते हुए जब एकाग्र हो जाते हैं तो बढ़िया झूला झूलने लगते हैं।
अड़ाई पहर गई जाम।
तो ये भी उन ब्रह्मात्माओं ने दिन दिखाए कि ढाई प्रहर रात्रि बीत गई, लेकिन फिर भी बैठ कर के सोचते हैं कि हम कहें कि वाणी मेरे पीयू की न्यारी जो संसार।
इत बड़ा मिलावा होत है।
अब यहाँ भी बड़ा मिलावा होता है, ऐसा नहीं दो चार लोग बैठे हैं, कभी बीस तीस पचास अस्सी सौ सवा सौ तक की बैठक अभी भी होती है।
कबू वाणी कबू चर्चाए।
कभी कभी वाणी गाते हैं, सुनते हैं, श्री जी के कानों में भी कहीं मधुर ध्वनि चली जाए और उनको नींद आ जाए, जैसे माँ अपने बच्चों को लोरी सुना करके सुलाती हैं। सुंदर साथ सोचते हैं कि श्री जी को लोरी तो क्या सुनाए, अब उनसे बढ़ कर के अब कौन से वीर पुरुष की कहानी श्री जी को सुनाया जाए, ये धनी की वाणी ही इनको सुनाया जाए ताकि उनके आंखों में थोड़ी नींद भी आ जाए। और सुंदर साथ इस समय बहुत सावधानी से, बहुत अकलमंदी से काम करते हैं, दूर अलंग जा कर के बैठ जाते हैं। ऐसा नहीं कि वहाँ कानों में बैठ करके चिल्लाते रहें और कान फोड़ते रहें, ऐसा नहीं करेंगे। बंगला जी के बहुत दूर कोने में जा कर के बहुत धीरे से बैठ कर के गुनगुनाते हैं। श्री जी गहराई से कान देते हैं। इस समय पूछते हैं कौन सुंदर साथ यहाँ बैठा है। इस समय भी इनको वाणी की लालच है। पूछते हैं क्या कर रहे हैं, कहते हैं कि श्री जी आपने जो मायने किए थे ना, चौपाई के जो अर्थ बताए थे, परमधाम के जो रहस्य बताए थे, उन रहस्यों को आपस में बैठ करके समझ रहे हैं। श्री जी इतना खुश हो जाते हैं, प्रसन्न हो जाते हैं कि तुमने जो ब्रह्मसृष्टियों को मार्ग दिखाना है जागनी ब्रह्मांड पर्यंत अंतिम समय तक वो कार्य करके दिखाया है और तुम्हारी इस कुर्बानी के लिए ये आशीर्वाद लो। कभी कलंगी भेज देते हैं तो कभी हार भेज देते हैं। सुंदर साथ जाता है, जाकर के झोली फैलाता है अपनी।
और इतना श्रद्धा के साथ उस प्रसाद को लेता है कि आज पूरी ब्रह्मांड को ही हमने जीत लिया है, धामधनी का आशीर्वाद प्राप्त हो रहा है। इससे बढ़ कर के और क्या हो सकता है। आज गुम्मट जी में जाके देखिए, जिन सुंदर साथ का ये भाव रहता है कि गुम्मट जी में धामधनी विराजमान है, एक फूल की पंखड़ी भी मिलती है तो अपनी झोली फैला करके उसको ग्रहण करता है। एक रुपया भी वहाँ से मिलता है अगर लाख दे करके, तो उस रुपयों को ले जा करके अपने घर में रखता है, सोचता है कि ये धामधनी का प्रसाद है। ले जा करके सुंदर साथ बांटते हैं, उसके एक एक तिनकों को अलग करके बांटते हैं, सिर में धारण करते हैं, कोई कोई हृदय से लगाता है। उन सुंदर साथ का ये भाव ये बीतक में दर्शाया गया।
मिलावा बैठत सयन का।
उस समय जो सुंदर साथ मिल करके बैठे हैं,
रीझ राज भेजत हार।
बोलिए श्री Prannath प्यारे की। Prannath जी अब किसी को हार भेज देते हैं जो उनको उस समय पहराते हैं ना, कभी चितवनी के समय, कभी चर्चा के समय पहले ला करके जो कलंगी और फूल हार छत्रसाल जी के घर दरबार से या अपने अपने घरों से, कुटियों से बना करके लाते हैं, श्री जी के सामने टेबल में रखा होता है, कहते हैं कि ये उनको दे दो। आते हैं लेकर और उनको कभी गले में हार पहना देते हैं तो कभी कलंगी उनके हाथ में देते हैं, ये ले जा करके आपस में बांट लेते हैं, अपने माथे से लगा लेते हैं, अपने नज़रों से लगा लेते हैं।
उठ मुरलीधर लेत है।
अब मुरलीधर उठते हैं, खड़े होकर के श्री जी का प्रसाद ग्रहण करते हैं।
श्री राज की बख्शीश।
हाँ, इसको फूल का हार नहीं समझते, श्री जी का प्यार ये उनकी हमें बख्शीश मिली है।
बांट देत सब साथ को।
ये नहीं सोचते कि श्री जी ने मुझे दे दिया तो हम अलग ही इसका मजा ले लें, एक झोली में नहीं डालते, ले जाके सब सुंदर साथ को देखो ये तुम्हारे लिए श्री जी ने प्रेम का उपहार दिया है।
फिर फिर नवावे शीस।
बार बार अपने सिर से लगाते हैं और उसको नमन करते हैं।
राज सो बाता करन को।
उस समय सुंदर साथ किसी बहाने श्री जी से बात करने की इच्छा करता है।
हरखत है मन माहे।
ऐसे जब श्री जी बहुत प्रसन्न अवस्था में मुद्रा में होते हैं तो सुंदर साथ भी सोचते हैं कि हम भी जा कर के श्री जी से दो टूक बात कर लें और उनकी जो वाणी जो हमारे हृदय में प्रवेश कर जाए, जो ये माया की दावाग्नि हमारे हृदय को जला रही उसमें ठंडक पहुंच जाए।
श्री राज राजी होत है।
श्री जी भी बहुत प्रसन्न होते हैं इनकी सेवा देख के।
सुन विवेक इनको मुस्काए।
कहते हैं जागनी ब्रह्मांड में तुमने मेरा सिर, मेरा कद बहुत ऊंचा कर दिया है, इसीलिए तुम्हारी इस सेवा की कोई तुलना नहीं है। मुस्कुरा देते हैं।
इत कई भांत बिहार की।
इस प्रकार से सुंदर साथियां बहुत कई प्रकार के आनंद ले रहे हैं, बहुत खुश हो रहे, मजे ले रहे हैं।
बाता होए विवेक।
बहुत विवेकपूर्वक आपस में बातचीत करते हैं।
सो मेरी इन जुबा केती कहो।
लालदास जी कहते हैं कि जिन्होंने इस सुख को देखा, भोगा, लिया और दिया, उनके हृदय में जो बीत रही है भला मैं शब्दों में कैसे वर्णन कर लूं और आप सुन सकोगे।
ना आवे रसना एक।
ये एक रचना से वर्णन नहीं हो सकता। जो जब ये चौपाई पढ़ी जाती है ना, तो उस समय वो मिराज जी का और Satguru का मिलन के समय में Satguru देवचंद्र जी कहते थे कि इंद्रावती की आत्मा को बुला लो, जो सिंधी भाषा में भजन बनाया करते थे। वो भजन क्या था? जान हुन कोड़ धड़ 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 कोड़ मत्थन, मत्था मत्था कोड़ मुह मुँह मुँह कोड़ जीवन, हीतरा मेड़ी तोहिजा ताजे गुण गिनन, भाल तोही जे हिकड़ी पूंजी तेन सगन। अब आपको लगा होगा पता नहीं क्या बोल दिया, लेकिन इसके भाव बड़े सुंदर हैं। मान लीजिए कि एक जीव हो, उस एक जीव के करोड़ों शरीर हो, धड़ हो, और एक धड़ में, एक शरीर में करोड़ों करोड़ों सिर हो, और एक सिर में करोड़ों मुख हो, और एक मुख में करोड़ों जबान हो, और इतना मिलाकर के भी हम धनी के एक गुण का बखान करें तब भी हमारे लिए संभव नहीं है। तो ये अनंत अनंत जो इनके गुण है, उनके गुण तो नहीं गाए जा सकते। तो धनी ऐसे मेहरबान है जिनके गुणों को यहाँ शब्दों में गाना और श्रवण करना हमारे लिए संभव नहीं है।
महामति कहे ए मोमिनो।
आसबाई सखी की अंतरात्मा से आवाज़ आ रही है कि हे सुंदर साथ जी, मैंने ये सातवें पहर की बीतक का वर्णन किया।
अब कहो पहरे आठवां।
अब आठवें पहर अंतिम और रात्रि का और प्रहर का जो अंतिम प्रहर है, आठवां प्रहर, उस समय बंगला जी में क्या कुछ हुआ उसका वर्णन सुने।
ताकि सुनो सिफत।
उसकी महिमा, उस समय जो सेवा हुई है, जो हमारे लिए एक प्रेरणादायी है, उसकी बहुत बड़ी महिमा है। धामधनी ने कहा, तुमने जो ये सेवा की है ना, तुमने अपने समय में तो ये सेवा हुई ही हुई है, बीतक इसलिए नहीं लिख दी गई, अंतिम समय तक इन ब्रह्मात्माओं के लिए ये होगा। यदि ये बीतक न लिख दी जाती, क्या हमें पता चलता कि बंगला जी में बैठ कर के ये पाँच हजार की जमात में इन ब्रह्म सृष्टियों ने कैसे रिझाया और हमें मार्ग मिलता आज। ये तो हमारा मार्ग है, इस नक्शे कदम पर तो हम पीछे चल रहे हैं, उस मार्ग का अनुसरण कर रहे हैं। यदि जो राही ये न जाने कि मेरी मंजिल क्या है और उस मंजिल पर पहुंचने के लिए मेरा साधन क्या है, तो वो कभी अपनी मंजिल में नहीं पहुंच सकता। तो ये अष्टपहर की सेवा हमारे सुंदर साथ के लिए, जो अपनी आत्मा को जागृत करके धनी को प्राप्त करना चाहता है, वो हमारी जागनी ब्रह्मांड में आत्माओं और धनी के बीच की जो दूरी है, उस दूरी को पाटने का ये एक साधन है।
अब कहो पहर आठवां।
अब आठवें पहर की भी तक श्रवण कीजिए।
श्री राज पौड़े पलंग पर।
धाम के धनी का स्वरूप साक्षात श्री Prannath जी का स्वरूप बंगला जी में पौड़े हुए हैं।
वाणी धाम धनिय की।
धाम धनी की वाणी अभी सुंदर साथ के मुख से गूंज रही है।
गरजत शब ऊपर।
चारों तरफ बड़ी धीमी धीमी भीनी भीनी आवाज में इस समय वाणी गरज रही है।
वाणी धाम धनिय की।
अब धाम धनी की ये वाणी श्रवण करने से
ए चौदह तबक हयात।
बोलिए श्री Prannath प्यारे की। जो सुंदर साथ इस वाणी को नहीं पढ़ते, नहीं सुनते और नहीं सुनाते, कृपया उनसे मेरा हाथ जोड़ करके निवेदन है, ये वाणी धाम धनी की ये चौदह तबक हयात, पूरे ब्रह्मांड को अखंड करने वाला यदि दुनिया में कोई एक साधन है तो ये Tartam-Vani है, जो सुंदर साथ इस समय भी गुनगुना रहे हैं।
पहचान भई ना काहू को।
लेकिन दुर्भाग्य की बात है, किसी को ये अखंड वाणी की पहचान नहीं हो सकी है।
रूह पीवे हयाती जो जात।
इस वाणी से ही तो ब्रह्म सृष्टियों को, परमधाम की आत्माओं को हयाती यानी अखंड का रस मिलता है। धाम धनी के हृदय का बहता हुआ रस ही तो ये Tartam-Vani है। अगर आपको ये इस पर विश्वास नहीं है तो किरंतन का प्रकरण उठाइए, किताब उठाइए और उसमें पढ़िए क्या लिखा है। तारतम का बल कोई न जाने, एक जाने मूल स्वरूप, मूल स्वरूप की चित्त की बातें तारतम में कई रूप, मूल स्वरूप की चित्त की बात तो ये तारतम की चौपाइयों में है। इसीलिए कृपा करके इस Tartam-Vani को किसी की रचना और किसी की, किसी का ये साहित्य या किसी के द्वारा लिखे गए दोहे, जैसे बिहारी महाराज ने कहा था कि तुम कवि हो गए, तुम, तुम्हें किताब लिखनी आ गई, इसको किताब मत समझ लीजिए।
आज लो इन इंड में।
आज लो इन इंड में, आज दिन पर्यंत इस ब्रह्मांड में
कब हो कहूँ न सुनी कान।
इस वाणी को कभी भी और कहीं भी और किसी ने भी सुनने का सौभाग्य प्राप्त नहीं किया।
कई हुए इंडे कई हो वही।
ऐसे ब्रह्मांड कितने सारे बन गए और कितने बनते रहेंगे, ये तो अनादिकाल से अक्षर ब्रह्म बनाते रहते हैं और अनंत काल तक बनते रहेंगे। लेकिन इस समय जो ब्रह्मवाणी का अवतरण हुआ, न भूतो न भविष्यति, न ये कभी आई थी ये वाणी और न भविष्य में कभी आने वाली। ये तो केवल संजोग ऐसा है, ब्रह्म सृष्टियों के कारण ये Tartam-Vani का अवतरण हुआ। जिस अक्षरातीत को दुनिया वाले जानते नहीं थे, आग, पानी, पत्थर, लोहा, पहाड़, मिट्टी और न जाने आज दुनिया में जा कर के देखिए, जहाँ Tartam-Vani की पूजा नहीं होती उससे अतिरिक्त परमात्मा के नाम की पूजा होती। तो किन वस्तुओं की पूजा की जाती है ये कहने की कोई आवश्यकता नहीं, दुनिया पर्याप्त रूप से हमें दिखा रही है।
ए सुनने की ताकत
और इस ब्रह्मवाणी को सुनने की ताकत,
त्रिगुण को ना होए।
ध्यान दीजिए, इसकी ताकत सुनने की ताकत क्यों होती? कोई कहे कि ये बहुत हमें कुठाराघात किया जा रहा है, बड़े गजब का प्रहार किया जा रहा है, नहीं, बात हकीकत है। क्यों शंकर भगवान पार्वती को अमरनाथ क्यों ले गए थे? सुनाया हूं। क्या सुनाया था पार्वती जी को? परब्रह्म सच्चिदानंद ब्रह्मात्माओं को लेकर के कलयुग में प्रकट होने वाले हैं, इतनी ही तो सुनाई थी। उस समय अखंड का ज्ञान आने वाला है, यही तो सुनाया था ना। इतना सुनने के लिए पार्वती नहीं सुन पाई, और जिसका संदेशा भेजा गया उस संदेशा को पूरा करने के लिए Tartam-Vani आई, तो ये सुनने की ताकत वाकई में त्रिगुण के पास भी नहीं है।
और नाम किने के लेऊ,
ए ऊपर हवे सू कहूँ बीजा नाम के ना लहूँ, और किसका नाम लिया जाए? ये तो त्रिगुण त्रिगुणात्मक ब्रह्मांड के स्वामी ही हैं।
इन और काहू ना पहचान।
क्योंकि इस वाणी की पहचान किसी को हो ही नहीं सकती और किस कोई भी इसकी पहचान नहीं कर सकता।
ए मेहर किन करी,
अब सुंदर साथ अपने अंतरात्मा से पूछिए, हृदय में हाथ रख करके पूछिए, इतनी बड़ी मेहर आखिर किसके लिए हुई है और किसने की है
ए हुई किने ऊपर,
और किसके ऊपर किसके खातिर हुई है,
किन बरकते आई इत।
किसकी कृपा से ये Tartam-Vani इस दुनिया में आई है? भला किसी के पास ताकत है? त्रिगुण को तो सुनने की शक्ति नहीं है। अक्षर ब्रह्म फरामोशी में नींद में है। श्यामा जी चालीस वर्षों तक खोजती रही, लेकर के तो आए साक्षात धाम के धनी, और हम उनकी पहचान नहीं कर पाते।
कोई पावे ना पट अंतर,
दुनिया के धर्म ग्रंथों में जो ज्ञान लिखा हुआ है, हम Tartam-Vani को उसके समकक्ष कर देते हैं, बराबर समझते हैं। हम इसके पटंतर को, भेद को नहीं समझ पाते हैं कि श्री Prannath जी की Tartam-Vani हमें कौन सी अखंड की नियामत देती है।
ए वाणी इन धाम की,
ये धाम धनी की जो वाणी है,
ले बैठावत निज धाम।
सबकी सुरता को इस कालमाय के ब्रह्मांड से, शरीर संसार प्रकृति से परे ले जाकर के बंधन से मुक्त करके अपने परातम तक पहुंचाती है।
सबको सुख उपजे।
इस कालमाय के ब्रह्मांड में बैठे बैठे उनको आत्मा का निस्बत का सुख मिलता है कि मैं तो धाम धनी की अर्धांगिनी हूँ, मेरे धाम हृदय में स्वयं युगल स्वरूप विराजते हैं, मेरे धाम हृदय में परम धाम की सारी नियामतें विराजमान हो जाती है और मैं उसका प्रत्यक्ष साक्षात्कार और उसकी अनुभूति कर सकता हूँ। सुंदर साथ की अंतरात्मा में ये आत्मिक बल पैदा करती है ये वाणी।
होए पूरन मनोरथ काम।
उनकी अध्यात्म की सब प्रकार की इच्छाएं कामनाएं पूर्ण हो जाती हैं।
इन वाणी से होता है।
जो घर में वाणी नहीं पढ़ते, ध्यान दे करके सुनिए, इस वाणी के पढ़ने से सुनने से क्या होता है।
नजर पड़े बिच बका।
जो कालमय के ब्रह्मांड के नाबूद जो जीव होंगे उनकी भी दृष्टि परम धाम तक पहुंच जाएगी। यहाँ बैठे बैठे कहेंगे श्री राज श्री ठकुरान जी प्रथम भूमि में विराजमान भये।
ए रसना श्यामा जी की।
ये श्यामा जी की रचना है। इंद्रावती का भी तन भी श्यामा जी का दूसरा जामा है और उनके हृदय में बैठ करके अक्षरातीत का हृदय का प्रेम आनंद का रस जो वाणी की चौपाइयों में प्रकट हो रहा है वो सुंदर साथ को पिलाती है।
पिलावत रस रब का।
ये धनी के सुख आनंद का रसपान कराती है।
जो धाम अंदर की।
जो परमधाम की अंदर की बात है।
बिहार की मजकूर।
अष्टपहर की लीला, अष्टपहर की लीला परमधाम में जिसमें ब्रह्मात्माएं विहार करती हैं, उस सुख आनंद का भोग करती हैं।
सो अक्षर को सुध नहीं।
अक्षरातीत के महल में प्रेम ईशक बरतत सुसुद अक्षर को नहीं किन विधि के लिए करत। ये Tartam-Vani यहाँ देती है, इसीलिए इसी Tartam-Vani से अक्षर ब्रह्म की बुद्धि भी बढ़ जाती है, परमधाम की लीला की जानकारी उनको हो जाती है।
जो अंदर का जहूर।
जो अंदर की लीला, जो वाहिदत की और एक स्वरूप की जो लीला होती है,
जो अक्षर को सुध नहीं।
भला जागृत अवस्था में अक्षर ब्रह्म जिस परमधाम की प्रेम आनंद की लीला को नहीं जान पाते हैं,
सो त्रिगुण पास क्यों होए।
तो उनके सप, मन के सपना का स्वरूप त्रिगुणात्मक सृष्टि को भला कैसे हो सकती है।
सो सब इन्हें वाणी में।
वो सब कुछ इस Tartam-Vani में रखा हुआ है, लेकिन हम अपने घरों में रखते हैं, इतना श्रद्धा करते हैं, सवेरे से शाम तक जाकर के पचास बार माथा टेक लेते हैं, लेकिन पढ़ते एक बार भी नहीं है।
सुपने नजर पहुंची सोए।
सुपने नजर पहुंची सोए, सपने में बैठे बैठे हम उस परम धाम का प्रत्यक्ष साक्षात्कार कर सकते हैं।
नजर नाबुद जीव की।
संसार के नाबूद, नाबूद मतलब नश्वर, जो जन्मते हैं मरते हैं, कर्मों का फल भोगते हैं, पुनरपि जननम पुनरुपि मरणम पुनरुपि जननी जठरे शयनम। इस जीव को भी यदि ये Tartam-Vani मिलती है तो उनका सौभाग्य का द्वार खुलता है और भविष्यों में जा करके हमेशा के लिए आत्मा स्वरूप बन करके अखंड भविष्यों में अखंड स्वरूप में मोक्ष को प्राप्त हो जाते हैं।
सो सुपने में रले जाए।
जो सपने में बनते थे और रल जाते थे, पानी के बुलबुले की भांति उनका अस्तित्व होता था, लेकिन उनका अस्तित्व अब कायम हो जाता है।
नींद उड़े उड़त है।
नींद उड़ते ही अक्षर ब्रह्म के मन सुमंगला पुरुष की नींद समाप्त होते ही ऐसे कालमाय के ब्रह्मांड के अंदर असंख्य असंख्य जीव अस्तित्वहीन हो जाते हैं, उनका कोई स्वरूप नाम और निशान नहीं रह जाता। जैसे सपना नींद उड़ जाने पर सपने की दुनिया समाप्त होती है, ऐसे ही दुनिया के जीव का कोई अस्तित्व नहीं रहता। Tartam-Vani की बरकत से उनको अखंड भविष्यों में हमेशा हमेशा के लिए, अनंत काल के लिए उन जीवों को अखंड होने का सौभाग्य प्राप्त हुआ।
जहाँ जब्राइल रहा
जिस स्थान पर अक्षर के सत्स्वरूप में जब्राइल फरिश्ता निवास करता है,
चल सक्या न आगे।
उससे आगे अक्षर की रूह को लेकर के नहीं जा सका।
इन वाणी की बरकते
इस Tartam-Vani के ज्ञान की बदौलत
जमुना सातों घाटे पहुँचे।
वो जमुना जी को देख लिया, सातों घाट को देख लिया, वहाँ वृक्ष इत्यादि की शोभा को देखा, वहाँ पशु पंछी जानवर बैठ करके किस प्रकार से प्रेम आनंद की लीला कर रहे हैं, नूरी स्वरूप में विद्यमान है, ये भी देख लिया।
आगे रसूल तखत पर।
और यहाँ से रसूल अक्षर ब्रह्म की सुरता आगे नहीं जा सकती। कहते हैं कि नूर तजल्ला की तजल्ली जलाओ तब मेरे पर, अक्षरातीत का नूर मेरे परों को जलाता है। तो धामधनी ने उनको प्रेम का स्वरूप दिया, क्योंकि वहाँ तो प्रेम और आनंद की लीला होती है, आनंद की लीला में प्रेम का स्वरूप भी प्रवेश कर सकता है। तो उनके अंदर भी प्रेम का स्वरूप प्रवेश करा करके वहाँ से उनको मूल मिलावे में बुलाया, वो भी ब्रह्म सृष्टियों के खातर, ताकि ये मैं मूल मिलावे में पहुँच करके खुदा अल्लाह ताला के अमृत सूरत को देखा, उनके जुल्फों को देखा, और श्यामा जी के और ब्रह्म सृष्टियों के मुंह में कुल्फ लगे हैं, ताला लगा हुआ है, और इनको गुमान हुआ, दे नुकसान तोड़े गुमान। तो ये क्या नुकसान दिया इनको? फरामोशी हुई। फरामोशी क्यों हुई? इन्होंने इश्क रबद किया, प्रेम का संवाद किया और उसमें अपने को आशिक कहा और उसका भेद निवारण करने के लिए इनको माया में लाया गया। ये संदेशा कालमाया के ब्रह्मांड में सबसे पहले अक्षर की रूह लेकर के आए। वो अक्षर की रूह जहाँ नहीं जा सकी, ये परमधाम की ज्ञान के बदौलत, यानी उस समय Tartam-Vani तो नहीं थी, लेकिन जो Tartam-Vani का मूल और सारे रहस्य उस समय अक्षर की आत्मा को भी पता चला उस खिलवत खाने को देख करके।
इन वाणी के सुनते
और इस वाणी के श्रवण करने से क्या होगा?
आप होत हयात।
आप हमेशा के लिए अखंड भविष्यों में जाकर के अखंड स्वरूप में अखंड हो जाएंगे।
देख बैठे माया मिने
इस माया के संसार में बैठे बैठे भी दुनिया प्रलय होने के बाद में तो अखंड होंगे, लेकिन यहाँ बैठे बैठे भी आप परमधाम का दर्शन कर सकोगे।
ठौर बकाह के जात।
जो सुंदर साथ कहते हैं कि परमधाम के दर्शन नहीं होते, वो इस चौपाई को देखें। यहाँ कह रहे हैं, यहाँ आप यहाँ बैठे बैठे ये बीतक या कालमाया के ब्रह्मांड में लालदास जी कह रहे हैं, परमधाम में नहीं कह रहे हैं। ये कह रहे हैं यहाँ बैठे बैठे आपको क्या दिखाई देगा? पहुँचे नूर द्वार पार, अक्षर से परे अक्षरातीत में आपकी आत्मा की दृष्टि पहुंचेगी, उसका साक्षात दर्शन होगा।
इन वाणी के सुनते
इस वाणी के श्रवण करने से
खुलत विस्त के द्वार।
जीव के लिए भिस्त के द्वार खुल जाएंगे।
आप देखे और दिखावही,
आप अक्षरातीत के स्वरूप को देख सकते हैं, औरों को भी दिखा सकते हैं।
पहुँचे नूर द्वार पार।
आप अक्षर से भी परे अक्षरातीत तक आपकी दृष्टि पहुंच सकती है। इसीलिए बेहद वाणी में कहा गया, या वाणी के कारणे कई करे तपसन, या वाणी के कारणे कई पीवे अगिन। ऐसी अनमोल वाणी जिस समाज को मिली है और आलस्य की चादर ओढ़ करके हम सपने की बुद्धि का भीख मांग करके, उस ज्ञान का भीख मांग करके हम सुनते और सुनाते हैं, ये हमारे लिए इससे बड़ा दुर्भाग्य का विषय और कुछ नहीं हो सकता।
इन वाणी के बरकते
इस Tartam-Vani की बरकत से
कछु न रहवे साक।
कोई संशय नहीं रह जाता। बेशक इलम है, ये धामधनी के मुखारबिंद से अवतरित हुई वाणी, इस पर भी यदि संशय प्राप्त होने लग जाए, संशय करने लग जाए, तो उस जीव के लिए दुनिया के बनने से लेकर के अंत तक उसके संशय को मिटाने वाला किसी के पास भी शक्ति नहीं होगी, जो इस Tartam-Vani से जिसका संशय नहीं मिटता।
रूहे राजी रहे रात दिन,
धामधनी की इस वाणी को मिलने के बाद हमेशा आत्माएं हमेशा प्रसन्न रहती, उनके सारे दुख दूर हो जाते हैं,
जाए बैठे कदमों हाक।
क्योंकि इनको धामधनी का चरण कमल प्राप्त कराने वाली ही ये वाणी है। तो ऐसे साधन को प्राप्त करके भला कौन दुखी रह सकता है।
इन वाणी के बरकते
इस Tartam-Vani की कृपा से
भया जागृत सुपान।
पूरे ब्रह्मांड क्या देखी रे हम दुनिया जो इसको न करे अखंड। इसी वाणी के अभाव में तो संसार कर्मों के बंधन में दुख की आग में जल रहा था। अब इस वाणी के वजह से जा, भया जागृत सुपन, ये सपने का ब्रह्मांड भी जागृत अवस्था में योग माया में जाकर के हमेशा के लिए अखंड हो जाएगा।
पहचान काहू न हुई,
जब हमें ही पहचान नहीं हुई तो दुनिया वालों को कहाँ से होगी।
पहले पास आई सयन।
सबसे पहले ब्रह्म सृष्टियों के पास ये Tartam-Vani आई है।
इन वाणी के बरकते
इस वाणी की कृपा से
नींद उड़ी नूर जलाल।
सृष्टिकर्ता अक्षर ब्रह्म की भी नींद यही Tartam-Vani ही उड़ाएगी।
ये याद करे सुपन को,
उसके बाद सपने के ब्रह्मांड में हमें ब्रजरास की लीला को देख लिया, उससे ललचाएंगे, धामधनी से कहेंगे कि धामधनी जैसे ब्रजरास को अखंड कर दिया, ये जागनी लीला को भी हमारे लिए अखंड कर दी, ताकि हम यहाँ रह करके हमेशा अखंड में उस लीला का दर्शन किया करेंगे।
होए के दिल खुशहाल।
और बहुत प्रसन्न होकर के धामधनी का आदेश प्राप्त करके इस लीला को अखंड करेंगे।
और सिफत कहाँ लो कहो।
इस Tartam-Vani की सिफत मैं क्या कहूँ भला, मैं इस सपने की जुबान से कैसे कहूँ।
पातशाही परवरदिगार।
ये तो धाम धनी ने इस संसार में आकर के अपनी Tartam-Vani को प्रकट किया। इस वाणी को अध्यात्म के सर्वोपरि स्थान पर ले जा करके एक कलश के ऊपर ध्वजा पताका के रूप में ऐसे स्थापित कर दिया कि ये आध्यात्मिक ज्ञान की बादशाही ये धारण कर लिया।
सो इन वाणी बीच में
इस Tartam-Vani के बीच में
सब सैया जानत हारे।
ये ब्रह्मसृष्टियाँ इसके रहस्य को समझ सकती है।
इन वाणी के बरकते
और बाकी ये तो आध्यात्मिक बातें हुई, और संसारिक बात कोई कहते हैं ना कि भाई देवी हमें इतना धन दे सकती हैं उनकी उपासना करने से, शिव जी की उपासना करने से ऐसा हो सकता है कि हमारे पति अमर हो सकते हैं। कन्याएं सोचती हैं कि हमें अच्छे वर मिल जाएंगे, और इस प्रकार की कई भक्ति होती है। धन मिलने के लिए, कोई हनुमान की शक्ति प्राप्त करने के लिए हनुमान की भक्ति करते हैं। लेकिन या वाणी के बरकतें दफे होत सब बलाए, आपकी संसारिक शारीरिक बलाएं भी दूर हो जाती हैं। बला तो समझते हैं ना, दुख कष्ट इत्यादि। कई लोग कहते हैं आजकल क्रिश्चियन ये कहते हैं कि भाई परमपिता परमेश्वर की कृपा से ये हुआ वो हुआ, उसकी ये तबीयत ठीक हो गई, उसकी ये तबीयत ठीक हो गई। मरने से कोई बचा सकता है? ये सब हमेशा के लिए अमर थोड़ी हो जाएंगे, एक दिन तो मर ही जाएंगे। लेकिन ये Tartam-Vani मरने नहीं देगी, आपके जीव को भविष्य में हमेशा के लिए अनादि अनंत काल के लिए अखंड कर देगी। इससे बड़ा चमत्कार कौन क्या चाहता है? आपके पास तो वो दौलत है।
सदा शैतान कांपत।
माया की शक्ति जहाँ Tartam-Vani का प्रकाश है, वह माया की शक्ति दूर से ही उसकी कपकपी छूटने लगती, वहाँ प्रवेश नहीं कर सकती। कलश की एक चौपाई पढ़ लेना, मैंने कल परसों भी कहा, मैं बोलता रहता हूँ इस चौपाई को। Tartam-Vani के शब्द, ये शब्द श्रवणे जहने झरे तेणे सू करे जहर। जिस प्रकार से जागृत और सपना के अवस्था में भेद होता है, उसी प्रकार से ये जागृत वचन जिसके हृदय में प्रवेश कर जाते हैं और वो दीपक जल जाता है, वहाँ माया का कुछ भी नहीं चलता। जिस प्रकार से जागृति और सपना अवस्था में एक आपस में बैर होता है, यानी कभी एक साथ नहीं हो सकते, इसी प्रकार से Tartam-Vani का प्रकाश जिसके हृदय में हो जाता है, वहाँ माया की सारी शक्ति दूर हो जाती है, उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाती।
यूं करते इन भांत सो।
इस प्रकार से सुंदर साथ अब बैठ करके क्यों इस वाणी को पढ़ता है, सुनता है और गुनगुनाता है, अब सबको समझ में आया होगा। यूं करते इन भांत बाकी रात रही घड़ी चार, डेढ़ घंटे साढ़े चार बज गए सवेरे का।
अभी भी बंगला जी में बैठे ही है।
आया समय विरत का,
जो रात्रि को सो गए थे उनकी नींद पक गई, लेकिन जो सुंदर साथ बैठे हैं यहाँ बैठ करके अपनी आँखों को पका रहे हैं, लेकिन अपनी दिनचर्या को टूटने नहीं देते। व्रत का समय सवेरे उठ करके अब परमधाम का वर्णन होता है, 25 पक्ष का वर्णन होता है। समय हुआ रात्रि के सोए हुए सुंदर साथ उठ करके देह क्रिया से मुक्त होकर के अब यहाँ उपस्थित होने लगे।
गिरोह उठने का करे विचार।
जो सो चुके हैं वो उठने का मन बना रहे हैं।
स्वरूप मुरलीधर कह के,
देखिए, यही तो ब्रह्म सृष्टि है, यही सुंदर साथ हैं, ये हमारे आदर्श हैं, ये जागने के मूल स्तंभ हैं। अब मुरलीधर उठ करके क्या कहते हैं, स्वरूप कहने का, सोते हुए भी स्वरूप कह करके सो रहे हैं, उठते ही स्वरूप विरत का वर्णन कर रहे हैं, दिन भर परमधाम की चर्चा सुन रहे हैं, बाकी समय में सेवा कर रहे हैं, और जब सेवा से मुक्त हैं बैठ करके फिर शुरू हो जाते हैं वाणी मेरे पीयू की।
करे साथ को प्रणाम।
और सवेरे उठ करके बोलते हैं ना, अद्वैत की लाठी हाथ में लेके सब साथ को प्रणाम। ये स्वरूप सवेरे बोला जाता है और सब सुंदर साथ को कहते हैं, सुंदर साथ जी जिस स्वरूप का वर्णन किया ये अद्वैत की लाठी है। मैं सोचता था कि पहले पहले शुरू शुरू में अद्वैत की लाठी होती क्या होगी, अब समझ में आया ये इस द्वैत के संसार को, माया को जीतने के लाठी एक शक्ति का प्रतीक है। तो इस माया रूपी शैतान को जीतने की शक्ति ये ब्रह्मवाणी रूपी अद्वैत की अखंड का ज्ञान रूपी लाठी हाथ में लेकर के सब सुंदर साथ को प्रणाम।
साथ सबे कोई उठे,
सुंदर साथ अब उठ करके खड़े हो गए।
अपने देह क्रिया के काम।
अब देह क्रिया से निवृत्त होकर के वृत्त में अगर मंगल आरती में उपस्थित होते हैं।
मंगल आरती के समय में
सवेरे मंगल आरती का समय होता है, सोचते हैं कि पांचवीं भूम से उठ करके तीसरी भूम में आते हैं राज जी, तो श्री जी का स्वरूप वही है जो रंग परवाली मंदिर में रात्रि को सब सोते समय कहाँ का स्मरण कराया था, रंग परवाली मंदिर का कराया था। और उठते हुए भी सबको मंगल आरती में कि पांचवीं भूम में धामधनी विराजमान है और वही पांचवीं भूम वाला तो हमारे सामने विराजमान है। सब उठ करके कहता है सुख को निधान जय जय सुख को निधान, यही तो हमें अखंड सुख देने वाले हैं। और इस स्वरूप के अतिरिक्त आपको किसने और किस समय में परमधाम के सुख दिए, ये मेरा सवाल है आपके लिए।
आरती सब मिलकर करे,
सभी सुंदर साथ मिलकर के कभी भी कोई कहीं भी रहता है, लेकिन आरती के वक्त पर हर कोई सुंदर साथ उठ करके उपस्थित होता है, यहाँ आरती का दर्शन करने आता है।
फिर बैठ के सुने विरत।
फिर बैठ करके अब विरत सुनते हैं।
वृंदावन के घर में
सबसे पहले वृंदावन भाई ने ये सेवा ली अपने घर में व्रत चलाने की।
कोई दिन कहीं विरात।
और कभी लालदास जी कहते, कभी वृंदावन जी कहते, पारी पारी से सभी सुंदर साथ इस सेवा को लेते और वृत्त का वर्णन करते।
सात सब उठ बैठते
सभी सुंदर साथ उठ करके वृत्त सुनने के लिए बैठे हैं।
कष्ट जो करते ईत।
ये कष्ट करते हैं। कष्ट मतलब क्या? ये साधना करते हैं, ये सेवा कर रहे हैं, यही तो तपस्या है। और इसी में धामधनी का स्वरूप मिला हुआ है।
आज्ञा रही जोलो रही।
जब तक ग्यारहवीं सदी रही, 1745 तक सुंदर साथ ने इस चीज़ में ये वृत्त को वर्णन करने में बहुत ध्यान दिया और बारहवीं सदी में जाकर के धीरे धीरे ठंडे पड़ गए। अब उन्होंने भी ये सोचा कि केवल ये वृत्त वर्णन करने, शक्कर शक्कर करते रहने से मुंह मीठा होने वाला नहीं है। जिस शक्कर को आपने जान लिया और समझ लिया और उस शक्कर को चाटना शुरू करो। बैठ करके अब ध्यान में ऊपर महामती जी गुम्मट जी के ऊपर बैठ जाती हैं, जा करके चार चार घंटे तक बैठती हैं समाधि लगा करके। वहीं पर सागर श्रृंगार परिक्रमा की वाणी उस अवस्था में उतरती है जब महामती जी की आत्मा परमधाम की सारी शोभा को देखती है। तब कहती है परिक्रमा की वाणी में, अब तक तो दोनों स्वरूप ने जो वर्णन किया था धामधन की कृपा से, वो वर्णन हो रहे थे। अब मैं चितवन से कहता हूँ, अब उस चीज़ को मैं प्रत्यक्ष रूप से देख करके जिन चौपाइयों का वर्णन हो रहा है वो मैं अपनी अंतरात्मा से देख करके वर्णन करती हूँ।
लाल दई मकरंद को
लालदास जी ने सेवा मकरंदास जी को दी,
फिर लई लाल खान।
ये लाल खान ने भी ये सेवा ली।
ये तीन फिरते कहे
ये तीनों लोग फिरते यानी पारी पारी से अपने अपने समय पर ये वृत्त का वर्णन करते हैं।
श्री राज सुनत है कान।
धामधनी इनकी सेवा को सुनते हैं बैठ करके कि किस तरीके से ये परम धाम के रस में डूबे हैं।
बहुत खुशहाल होत है।
धामधनी कैसे खुश होते हैं। इन सुंदर साथ की सेवा से श्री जी प्रसन्न हुए हैं, तो आप भी राज जी को प्रसन्न करना चाहे तो ऐसा ही कीजिए।
सुन धाम बिरत प्रात।
प्रातः काल में परम धाम की वृत्त सुन करके श्री जी प्रसन्न हुए,
उठ बैठे सेज्या पर।
सेजिया पर उठ करके विराजमान हुए।
कानो सुने विख्यात।
लेटते हुए भी उनको नींद भी आ रही थी, तो इन वाणी की चौपाइयों में ही नींद आ रही थी, तो नींद खुली तब भी इनको परमधाम का रस ही प्रवाहित होता सुनाई देता है।
पीवत कहवा मगाए के।
अब थोड़ा शरीर का भी ध्यान देना पड़ेगा। शरीर तो कालमाया का ही है, नहीं तो यहीं परमधाम हो जाता, यहीं सब नूर ही नूर हो जाता, कुछ बचता ही नहीं, फिर परमधाम आने जाने की बात ही नहीं रह जाती। तो परमधाम की श्रेष्ठता के लिए कालमाया के ब्रह्मांड को और यहाँ के शरीर को कालमाया का रहने तो दो।
श्री जी कहवा बना कर मंगा करके पीते हैं। कहवा मतलब ये काढ़ा इत्यादि। कल मैंने कहा था काढ़ा कैसे बनता है।
बिरत सुनत जात है कान।
काढ़ा पी रहे हैं और बैठ करके सुन रहे हैं।
देख मेहरे हक सुभाने का।
ये धामधनी की ऐसी अनंत कृपा को देख करके
करावत है पहचान।
ये अपने घर की और अपने अखंड की पहचान यहाँ कराई जा रही है।
आवे महावजी इन समय।
आओ आवे माऊजी इस समय, ये माऊजी भाई वही अबासी बंदर एक थप्पड़ वाले माऊजी भाई हैं, उस एक थप्पड़ ने इनकी आत्मा जागृति कर दी।
निष्ठा लेकर दिल।
दिल में बहुत निष्ठा भावना लेकर के उस प्रसंग को भूल गए। ये तो धामधनी की कृपा थी, एक संजोग था, लेकिन एक अखंड का नाता, प्रेम का नाता है। धनी ने इनका हाथ पकड़ लिया, परनाजी तक लेकर के आए।
बिरत कहने वाले ढीग बैठत।
जो बिरत कहने वाले सुंदर साथ हैं, सोचते हैं एक आपस में बेचारे ये कल रात्रि के छः बजे के नौ बजे के बैठे हुए हैं, नौ घंटे हो गए, इनका भी तो शरीर है, बेचारे ये थक गए होंगे। अब पारी पारी से जो रात भर जगे होते हैं एक दूसरे की पाँव दाबते हैं, अंग दाबते हैं, अंग परस करते हैं, ये सेवा होती है। सुंदर साथ के अंदर एक दूसरे के लिए अगर ऐसी सेवा भावना हो जाए तो यही परम धाम हो जाए, सब प्रकार के दुख यहीं नष्ट हो जाएं। हम तो कई दफे कई सारे सुंदर, सबको तो नहीं कर सकते, लेकिन कई सारे सुंदर साथ इतने क्रोध आवेग में आ जाते हैं, पाँव तो क्या अगर मिले तो इनके गला ही दाब दें। ये सुंदर साथ है जो पाँव दाबने को राजी है।
ए बिरत श्री राज सुनत है।
ये सब कुछ श्री जी सुन रहे हैं और प्रातः अरुण उदय का समय हुआ। अब इस प्रकार से आठवें प्रहर की बीतकियाँ समाप्त होती है। तो ये पूरी बीतक को समाप्त होते होते सुंदर साथ को राज जी ने ऐसा इस मंजिल तक पहुंचा दिया ताकि संसार का कोई बाकी कोई इच्छा नहीं है, न खाने की इच्छा है, न अच्छाई से कोई उसका लेना देना है, न बुराइयों से कुछ लेना देना है। शरीर संसार से परे होकर के, शारीरिक भावनाओं से परे होकर के आत्मिक भावनाओं में तृप्त अवस्था में हो गए और हमें ऐसा मार्ग दिखा रहे हैं कि इन सुंदर साथ को पल प्रतिपल आत्मा के झरोखे में युगल स्वरूप दिखते होंगे और इसी के बल पर ही श्री जी के समाधि लेने के पश्चात इन सुंदर साथ ने इन्हीं बंगला जी के चारों तरफ बैठे बैठे अपने प्राण धनी के चरणों में समर्पित कर दिया। ऐसा नहीं जहर पी लिया या भूखे मर गए, नहीं, इच्छा शक्ति से कि धामधनी हम तुम्हारे लिए घर छोड़ करके आए और तुम अब अपने पंचभौतिक लीला से दूर रहे हो, तो हमें भी अपने चरणों में समेट लो। और इनकी कुर्बानी और इनके प्रेम से श्री जी इतने रीझ गए, यदि तुम्हारी सचमुच में इच्छा पूरी हो गई तो तुम भी मेरे साथ आ सकते हो। उनके लिए दरवाज़ा खोल दिया।
दिन आठ प्रहर की
आठ प्रहर की बीतक पूरी हुई,
कही विरत जो ए।
ये मैंने आपको वर्णन किया।
नित कारखाने से वही।
अब उस समय चलो हमने आठ प्रहर की लीला तो सुन लिया, लेकिन इतने सुंदर साथ की व्यवस्था कैसे होती थी, वो भी तो एक सेवा है। महाभारत का युद्ध हो रहा था तो सबने, किसी ने कौरव का पक्ष लिया, किसी ने पांडव का पक्ष लिया, एक पूरा देश बचा हुआ था। उसने अंतिम में आकर के क्या कहा, तुम किसके पक्ष में होते हो? कहने का हम किसी के पक्ष में भी नहीं होंगे। तो क्या करोगे? दोनों पक्ष को हम भोजन बना करके खिलाएंगे, तुम लड़ो हारो जीतो जो भी करो, हमारी सेवा है ये। कई सुंदर साथ की ऐसी सेवा थी कि हम अपने जीवन को सेवा में ही समर्पित कर देते हैं। ये सेवा वाले सुंदर साथ का अब नाम स्मरण कीजिए।
मूल कुल दीवानगिरी।
छत्तीस कारखाने, छत्तीस विभाग बनाए गए थे, उसमें पूरी दीवानगिरी टोटल होल मैनेजमेंट का कार्य जो प्रबंधक के रूप में करते थे,
थी सेवा गरीब दास।
ये गरीबदास जी की सेवा थी, क्योंकि इनकी गरीबी भावनाओं को देख करके श्री जी ने इनका नाम ही गरीबदास रख दिया। इनका असली नाम था नागजी भाई। कहते हैं नागजी भाई ये डसने वाला अच्छा नहीं लग रहा है, तुम्हारी सेवा भावना को देख करके, तुम्हारी गरीबी को देख करके तुम्हारा नाम ही बदल देते हैं, तुम गरीबदास हो आज से।
सो नित अरज करे।
नित्य प्रति अर्जी करते हैं, कहते हैं कि धामधनी ये बहुत बड़ा विभाग है, ऊक चूक कहीं हो जाए, किसी का को थोड़ा सेवा में कमी आ जाए, इसीलिए ये सेवा किसी और को दीजिए, मुझसे जो सेवा निभेगी वो मैं कर लिया करूँगा। तो लालदास जी के लिए बार बार अर्जी हो रही थी, क्योंकि ये बड़े कारखाने के मालिक रहे हैं, इनको इसका अभ्यास है, इसीलिए उनको। लेकिन लालदास जी को बार बार कहीं जाना होता, कभी दिल्ली जा रहे हैं, कभी कहीं जा रहे हैं, कभी चिट्ठी लेकर जा रहे हैं, जागनी कार्य में जाना होता है। जब पन्ना जी आए तो श्री जी ने ये सेवा उनको सौंप दी। तो छत्तीस कारखाने के सारे प्रमुख विभाग छत्तीस लोग बना दिए गए, एक एक हेड बना दिए। छत्तीस लोगों से प्रतिदिन मिलते हैं कि बताइए आपको किस चीज़ की ज़रूरत है। प्रेम पूर्वक उनकी आवश्यकताओं को पूरी कर देते हैं। और अपने विभाग के लोग छत्तीस ही लोग पूरे अपने विभाग को सवेरे से शाम तक देखते हैं। पूरे विभाग को निभाते हुए भी लालदास जी श्री जी की परछाई की तरह खड़े रहते हैं।
एक मूल श्री बाई जी के।
चाहे छत्तीस कारखाने कोई भी करें, श्री जी की सेवा और बाईजू राज जी की सेवा इस शरीर में प्राण रहते रहते एक बूंद भी रक्त रहते मैं अपने हाथ से करूँगा। उनका ये प्रण था। लालदास जी उनको वस्त्र, भोजन इत्यादि कहाँ क्या किस समय ज़रूरत पड़ती है, युगल दोनों स्वरूप के लिए लालदास जी अपने हाथों से करते हैं।
रुई सुत और वासन।
ओढ़ने बिछाने पहनने के लिए सर्दियों के समय में, गर्मियों के समय में वस्त्र चाहिए, सरगुण वस्त्र चाहिए, निर्गुण वस्त्र चाहिए। कोई साधु सन्यासी महात्मा लोग हैं, कोई गृहस्थ लोग हैं, सबके लिए अलग-अलग व्यवस्थाएं हैं। किसी के लिए कुटिया है, अलग-अलग भोजन बर्तन अपने घरों में बना के खाते पीते हैं, उनके लिए भोजन बर्तन पात्र अन्न जल इत्यादि की व्यवस्था। और जो फकीर, फकीर लोग हैं, सन्यासी लोग हैं, साधु लोग हैं, विरक्त लोग हैं, उनके लिए एक जगह लंगर लगता है और वहाँ पर सबके लिए भोजन बनता है।
हाजिर रहे हजूर में,
हर हमेशा श्री जी के हजूर में रहते हैं,
बैठे श्री राज के पास।
धाम धनी के पास बैठे रहते हैं,
आगे पीछे ना हो वही,
कभी भी आगे पीछे नहीं होते।
यूं सेवा करे खास।
ये सोचते हैं कि यही तो हमारी सेवा है।
इनके पास रहते हैं।
ये कारखाने में जो लालदास जी के मुख्य रूप से रहते हैं, ये घनश्याम जी रहते हैं और धर्मदास जी रहते हैं, ये खजाने का सारा कार्य संभालते हैं, लेखा जोखा, डेयरी, ये डायरी इत्यादि लिखने का होता है ना सारा अकाउंटेंट का काम, यही करते हैं।
पहले नारायण देवे कपड़ा,
और वस्त्र देने की सेवा और लाने की ये नारायण दास जी की हुआ करती थी।
रहे सेवा में हुक्म।
धाम धनी का हुक्म है, आदेश है तो हमें बजाना है।
देवे सब स्नेह सो,
बहुत प्रेम पूर्वक ये देते हैं सेवा।
फिर करी खेम करन आतम।
खेम करण जी ने भी इस सेवा को बाद में लिया।
महामति कहे ए मोमिनो,
हे सुंदर साथ जी,
ए साथी सेवा के।
ये सेवा के साथी जिनके नाम आपने श्रवण किए हैं और इन सुंदर साथ के नाम इसीलिए लिख दिए गए, आपको सुना दिया गया, इन ब्रह्मात्माओं के नाम सुनते आपकी भी आत्मा पवित्र हो जाए और इनके नाम सुन करके ये हमारे जीवन के आदर्श बने और हम भी ऐसी सेवा करने की प्रेरणा हमें भी मिल जाए।
गर्मी के दिन में
और गर्मी के दिन में बंगला जी में कैसे रहते हैं जानते हैं आप? मई जून की जो धूप पड़ती है, रात्रि के बारह बजे भी कभी-कभी लू चल पड़ती है। अब दिन में तो बात ही छोड़िए, जब पत्थर तपता है तो उस समय कोई पंखा नहीं, कोई एसी नहीं, कोई कूलर नहीं, कोई ऊपर मोटी छत नहीं, बरसात होगी हो, होती होगी। और जो पाँच हज़ार की जमात जो कच्ची भूमि में बरसात में चलता होगा, कल्पना कर लो कभी, ये उनकी सेवा रही। आज तो ज़माना पता नहीं कहाँ टेक्नोलॉजी बहुत आगे चली गई है। जब ज्ञानपीठ की स्थापना की गई थी, शुरू के दिन में बरसात हुए थे, दो चार सौ लोग उपस्थित हुए होंगे, इतना लथपथ हो गया था कि कहीं पैर रखते फिसलने लगे, बहुत लोग गिर गए थे।
और ऐसी अवस्था में जो बंगला जी में, गुम्मट जी में रह करके जो दस ग्यारह वर्षों की सेवा दी, हमारे जैसे होते तो हम तो सोचते कि भाई ज़माना एडवांस हो जाएगा, कब जा करके अच्छी व्यवस्था हो जाएगी, उस समय हम Tartam-Vani के शरण में आएंगे, अभी जागनी करना हमारे बस की नहीं है। लेकिन ये सुंदर साथ की जो सेवा थी, जो श्री जी के साथ थे, इसीलिए तो आज उनके नाम लिए जाते हैं प्रेम से।
अगर चोवा खस खाना।
अगर चोवा खस खाना, खस खाना मतलब घास फूस की टटियाँ बांधते हैं, बांस की कमचियाँ ला ला करके, पूर्विया सुंदर साथ ला करके बांस की कमचियों को छीलते हैं और उसको लाल खारुआ कपड़ा ला करके उससे बांधते हैं और टटियाँ खड़ा करते हैं और ऊपर से वे छप्पर भी उसी की बनाई जाती है, कपड़े से उसको घेर दिया जाता है और गुलाब जल आदि बड़े-बड़े मटकों में मिला मिला करके उसमें छांट दिया जाता है ताकि शीतलता बनी रहे। बंगला जी श्री जी ऐसे बंगला जी में श्री जी विराजमान है, सुंदर साथ खड़े होकर के हाथ से बीजना करते हैं कि धामधनी को कहीं सर्दी गर्मी न लग जाए।
करे सेवा गंगाराम।
ये गंगाराम जी की सेवा है।
खस बोए खाना सब राखत है।
ये खुशबू खाना यानी सुगंधित पदार्थों को रखते हैं,
एही खरीद करे इस ठाम।
ये खरीद करके लाने की ये सेवा करते हैं। चलो चलो।
बांस कमची ल्यावत।
ये खसखाना बांधने के लिए जंगलों में जा करके बांस को काट काट करके लाके कमचियाँ बनाने की सेवा ये पूर्वीय सुंदर साथ खोज के लाते हैं। कई सुंदर साथ पत्तल ले आते हैं वन में जा करके। आज उस वन में चले जाना, कहीं तेंदुए मिलते हैं, कहीं भालू मिलते हैं, कहीं शेर मिलते हैं, पन्ना जी में आज भी मिलते हैं।
मिही वस्त्र पहनन के।
और बारीक वस्त्र जो पहनने के लिए
प्रेम दास ल्यावे।
प्रेमदास जी ये लेकर के आते हैं, कहीं सूती के कपड़े होते हैं या जो मुलायम मुलायम कपड़े गर्मियों में पहनने के लिए।
आखिर को इन पे
और आखिर में ये सेवा उन्होंने प्रेमदास जी ने नंदराम जी को दी।
आई फिर वल्लभ पासे।
अब ये आखिर में बल्लभदास जी के पास ये सेवा आती है।
या पे सब सेवा को बोझ।
और बल्लभदास जी के पास बहुत सारी सेवाएं होती थी, खोज खोज करके ये अपने ऊपर सेवा लेते थे, तो ज़्यादा हो जाने के कारण फिर इनसे सेवा लेकर के आखिर में, अ, ये सेवा और किसी को दी जाती है।
बहुत मेहनत इन करी।
ये सेवा में बहुत मेहनत करते थे, परिश्रम करते थे बल्लभदास जी।
सब सेवा की खोज।
ये खोज खोज करके ये सेवा करते थे।
आस बाई इन समय।
लालदास जी इस समय आकर के श्री जी के सामने हाथ जोड़ करके खड़े हैं।
लागत है चरण।
कहते हैं कि धामधनी, यदि हमसे मंद बुद्धि होने के कारण किसी तरीके से अगर हमसे कोई गलती हो जाती है, क्योंकि लालदास जी इतने है नहीं, लेकिन गरीबी, अपने गरीबी प्रेम को दर्शाने के लिए जब महामती जी कहती हैं कि हमारे पास इतनी बुद्धि नहीं है, कई जगह कहते हैं वाणी में महामती जी ने अपने लिए ऐसा शब्द, गरीबी के ऊपर ऐसे शब्द प्रयोग किए गए हैं। कहीं कहते हैं कि मंद बुद्धि हैं, कभी कभी कुछ कहते हैं। लालदास जी ने जो इतनी वाणी, अखंड वाणी हमें दी, वो भला मंद बुद्धि कैसे हो सकते हैं। लेकिन श्री जी के सामने हाथ जोड़ कर कहते हैं कि धामधनी आपके सामने हम क्या हैं, हम सूरज को क्या दीपक दिखाएंगे। आपके चरण कमल में हमें जो सानिध्यता मिली है, यही हमारे लिए बहुत शान की बात है, यही हमारे लिए बहुत इज्जत है, इससे बड़ा प्रेम और क्या हो सकता है। यदि कोई गलती हो गई तो श्री जी क्षमा करना।
श्री राज हेत कर बुलावत।
उनके गरीबी भावना को, प्रेम विनम्रता को देख करके कहते हैं लालदास जी, ये क्या करके बुलाते हैं, श्री राज हेत कर बुलावत, बहुत प्रेम से बुलाते हैं। और क्या कहते हैं,
प्रसन्न होए के माने।
कहते हैं कि ये सिरदार सखी है, प्रमुख सखी है करके प्रसन्न होकर के उनका सम्मान बढ़ा करके बुलाते हैं। इस प्रकार से ये श्री पांच पद्मावतीपुरी धाम की अष्टपहर की बीतक पूरी हुई, समाप्त हुआ।
श्री माँ
धाम धनी की कृपा से जो एक महीने की बीतक आपने श्रवण किया, जिन सुंदर साथ ने जिन सुंदर साथ ने ये सेवा की है सुनाने की और सुनने की, जो सुंदर साथ दूर दूर से आकर के सुनते रहे, आप सब धन्यवाद के पात्र हैं, धाम धनी की कृपा के पात्र हैं।
श्री माँ।